तो गाइस पूरे ही पैर पे लगे हैं कीड़े और देखिए ब्लैक वाले कीड़े हैं जो कि बहुत ही खतनाग होते हैं लोगों ने से तरीके से काट के रिमूव किया और ये कुछ गिनर टाइब की कीड़े थे जो कि पूरे ही पैर पे लग चुके हैं और ये रेड़ वाले गिनर टाइब कीड़ा था जो कि ये पी रिमूव हुआ अभी मैंगोड को हम लोग काटेंगे तो देखें मैंगोड को हम लोग रिमूव कर रहे हैं दीरी दीरे तो ये वाइट वाला मैंगोड भी रिमूव हुआ बहुत ही पॉसम तरीके से और ये ब्लैक वाला मैंगोड साव को भी रिमूव हुआ भी ट्राइफोपोपी वाले कीड़े को काटेंगे तो देखें ट्राइफोपोपी वाला कीड़ा भी कट के निकत चुका है की बार में आगे हमारे पतल वाला जाकूँ और ये ब्लैक वाला ट्राइफोपोपी वाला कीड़ा था जोग ये भी सेप्टरी से कट चुका है और ये होल वाला ट्राइफोपोपी था जोग ये भी रिमूव हो चुका है वासम तरीके से और ये ब्लैक वाला कीड़ा भी निकत चुका है और ये होल वाला कीड़ा भी देकी बहुत इसे तरीके से रिमूव हो चुका है एक ही बार में और ये घिनाने टाइब का कीड़ा भी रिमूव हो चुका हम लोग दवा लगाएंगे तो देखिए दवाई एक जगह लगी और दूसरे जगह भी हम लोग ने दवा लगा दिया इसे तरीके से अब आगा हमारा कॉटन तो हम लोग टाइम चलाएंगे टाइमर चलाने के बा तो फाइनली टाइमर चल जुका है और देख सकते हो फुट का हम लोग ने बहुत ही से तरीके से ट्रीट्मेंट एनिमेशन किया है अब लोग देख सकते हो इस लड़की के पूरे ही देखिए पैर पे बहुत ही तगड़े वाले कीड़े लगे हैं और बहुत ही जादे खतानाक वाले तो देखिए हम इसको बहुत ही से तरीके से रिमूओ करेंगे पूरे के पूरे कीड़े को आगे हमारा हेंड वाला चापू और देखिए इस ब्लैक वाले कीड़े को बहुत ही सेप और आसम तरीके से काटा आसम की तरह और ये कुछ गिर्णोरे टाइप के कीड़े दिख रहे थे उसको भी रिमूट कर दिया एक ही बार में और ये पैर पे लगे हुए मैंगोर्स को भी रिमूट किया और ये दूसरे वाले पैर के मैंगोर्स को उसको भी रिमूट कर दिया बहुत ही सेफ तरीके से आगे हमारा है हैंड वाला चाकू और देखिए पैर पे बहुत ही ज्यादा खतरनाग दिख रहा है कीड़ा वो भी र और ये भी बहुत ही जादा गिनाओ ना दिख रहा था कीड़ा इसको भी सेफ तरीके से रिमूग कर चुका है और ये गिनाओ ने टाप का कीड़ा को एक ही बार में रिमूग या रेडवाला चापू ने और देखिए हमारे बड़े बड़े चापू ने पूरे के पूरे एक पैर का पूरा के इन ट्रीट्मेंट कर चुका है और ये जख मौले कीड़े हैं ये भी सेफ तरीके से रिमूग हो चुके हैं और समतर रखते और ये भी कुछ कीड़े थे वो भी रिमूग हुए एक ही बार में आगे हमारा दूसरा उला चापू और ये फिंगर्स वाले कीड़े को एक ही बार में रिमूग कर चुका है पूरा का पूरा आगे हमारी स्प्रे का दवा अब एक जगह दवाई पढ़ चुकी है दूसरे भी जगह डाल देते हैं तो दूसरे जगह भी दवाप पढ़ चुकी है बहुत ही सेप और आसम तरीके से आगे हमारा कॉटन वाला रूई तो टाइमर चलने देते हैं टाइमर चलने के बाद देखते हैं फाइनल रिजल्ट क्या निकलता है हमारा एच अब लोग देख सकते हो इस आदमे के पूरे ही पैर पे हो गए हैं कीडे और देखिए हम चाकू के मारा देम से बहुत ही सेप तरीके से इसको रिमूट कर रहे हैं बहुत ही आसम तरीके से और ये वाले कीडे भी थे जो की केच्वी वाले कीडे थे और रिमूट हुए और ये भी बहुत ही जादा घिनावले टाइप के दिख रहे थे कीडे वह भी रिमूट हो चुके हैं एक ही बार में अब ये मारा पतलो चाकू आया बहुत ही सेप और और सब तरीके से काट की गिराया कीडे को और ये देखी गिनावले टाइप के कीडे दिख रहा था इसको भी सेप तरीके से गिरा चुका है और वाला चाकू अमारा आया और ये बिगिनावले टाइप का कीडा दिख रहा था वो भी रिमूट हो चुका है एक ही बार में आगे हमारा दूसरा ओला चाकू और देखिए पैर पे लगे हुए बहुत धेर सारे कीड़ों को एक ही बार में ट्रीट में करिए और ये ट्राइप फोब्या वाले वारस थे वह भी रिमूट हो चुके हैं हैंड वाला हमारा चाकू आया और ये कुछ वारस वाले कीड़े को निकाल चुका है एक ही बार में आगे अक्रोम वाला चाकू हमारा और ये मक्की वाले कीड़े थे वह भी रिमूट हो चुके हैं और ये मक्कीों की भंडाल वाले कीड़े थे वह भी सेब तरीकी से कट चुके हैं और ये राइस वाले कीड़े थे वह भी रिमूट हुए अभी हमारा चाकू इसको भी काट देगा गिनवने डाइव के कीड़े को तो देखिए ये भी बहुती सेब तरीके से ओसम तरीके से गिर चुका है पूरा का पूरा हम लोग दवा डालेंगे और एक जगह और दवाई डालेंगे तो देखिए दूसरे जगह ड़ने के बाद ही ये ठीक हो पाएगा तो हम लोग कॉटन वूल रूई से इसे साफ कर देते हैं तो टाइमर चलने देते हैं टाइमर चलने के बाद देखते हैं फाइनल जट क्या निकलता है तो देख सकते हो दूनों होई पैर उपे बहुत ही चादा कीड़े लग गए हैं अब दोनों ही पैर का हम लोग ट्रीट्मेंट करेंगे तो देखिए हमारा चागू बहुत ही सेप और आसम तरीके से रिमू किया आगे हमारा चोड़ा वाला चागू और देखिए बहुत ही अवसम तरीके से घवद वाले कीड़े को एक ही बार में काटके हम लोगों ने गिराया और ये गिनुडे टाइब का कीड़ा था ये भी रिमू हो जुका है बहुत ही सेप तरीके से आगे हमारा एंड़ वाला चागू और ये गोल वाले कीड़े वो एक ही बार में काटके हम रिमू कर सुका है और ये बहुत ही सेप तरीके से काटके गिराया वायरस को और ये कुछ और कीड़े थे जो कि खिनलने टाइब के थे और ये रेड़ वाले खतरना कीड़े थे जो कि ये भी कटके रिमू हो सुके हैं तो हम बहुत ही ओसम तरीके से इसका ट्रेटमेंट कर रहे हैं इसके पूरे ही पैर का और दीखिए कुछ कीड़े को हम लोगों ने फिर से काटके गिराया और ये फिंगर्स वाले कीड़े को भी इसको भी से तरीके से काटके गिराया और ये बल्यक वाला कीड़ा था यह भी पूरे के पूरे रिमू हो सुका है आ गया हमारे इसके तो एक जगह हम लोगों ने इसकर मार दिया है और देखिए यह दूसरे जगा भी हम लोग ने बहुत ही से तरीके से मार दिया है अब हमारा कॉटन आ गिया तो टाइमर चलने देते हैं टाइमर चलने बाद देखते हैं फाइनल रिजर्ट क्या निकलता है वहलो गाई जैसे आप लोग देख सकते हो दोनों हुई पैर पे बहुत ही ज़्यादा कीड़े लग चुके हैं हम लोग चाखू के मादें से से रिमूओ कर रहे हैं और देखे के चुए वाले कीड़ियों को भी हम लोग ने इसे तरीके से काट की रिमूओ कर दिया है पूरा का पूरा और ये फिंगर्स वाले कीड़े को भी हम लोग ने इसे तरीके से काट के रिमूओ कर दिया है एक ही बार में अब ये आँख वाले वो आयरस को हम लोग ने इसे तरीके से काट दिया है पूरा का पूरा और ये भी कुछ किनोने डाप की कीड़े थे जो कि हम लोग ने से तरीके से काट दिया है चाकू के मादम से और ये हैंड वाला चाकू हमारा बहुत ही से और और सब तरीके से काट के रिकाल दिया है पूरा का पूरा और यह रेड़ वाला कीड़ा भी रिमू हो चुका है बहुत ही सेप तरीके से और यह बिकनोरे टाइब के कीड़े थे यह भी रिमू हो चुके हैं आगे हमारा हैंड़ वाला दूसरा चाकू तो हम दिरे दिरे ट्रेट्मेंट कर रहे हैं इसका बहुत ही ओसम और लुक तरीके से तो हमारा पत्रोला चाकू जो था बहुत ही ओसम तरीके से काट की निकाल चुका है पूरा का पूरा और यह भी कुछ के नोड़ाब की कीड़े थे वह भी गिर चुके हैं बहुत ही लुक तरीके से आगे क्रोम अला चाकू हमारा और देखिए एक वाले पूरे ही पैर को हम लोग ने सेफ तरीके से ट्रेटमेंट कर दिया है पूरा का पूरा तो देखिए बहुत ही ओसम तरीके से हम लोग ने ट्रेटमेंट कर दिये हैं इसके पूरे भी फुट का पैर का और देखिए हम लोग दवाई डाट देखिए तो दवाई ये जगह हैं पढ़ चुकी है और दूसरे जगह भी देखिए दवा हम लोगों ने डाल दिया है और ये हमारा दवाई चल चुका है आगे हमारा कॉटन वूल रूई तो टाइमर चलने देते हैं टाइमर चलने एक बाद देखते हैं फारर जाट हमारा क्या निक कि देखिए हम लोग चाओकू के मादम से बहुत ही से तरीके से डीप क्लीन करेंगे आज तो देखिए हमारा क्रोमो वाला चाओकू बहुत ही से तरीके से काट के चला गया कुछ कीडे को और ये भी कुछ किनरे डाइब के कीडे थी जो कि ये भी रिबू हो सके हैं तो ये हमारा चाओकू बहुत ही ओसम तरीके से काट के चला गया पूरे वायरस को और कुछ कीडे ये भी थे जो कि हमारे बड़े वाले चाओकू ने गिरा दिया काट के और हैंड वाला चाओकू बहुत ही से तरीके से ट्रीट्मेंट कर चुका है पूरा का पूरा तो ये हमारे रतीला वाला चाओकू है तो देख सकते हो रतीला वाला चाओकू पूरा का पूरा फिनिस कर चुका है और ये के चुए वाला कीड़ा भी ओसम और लुक तरीके से गेश चुका है कट के पूरा का पूरा और ये भी बहुत घिनोड़ा डाइब का दिख रहा था तो ये भी रिमूव हो सका है गुल्डेन वाला चाओकू आया हमारा तो देखिए बहुत ही से तरीके से हम लोगोंने एनिमेशन और टीटन करना है तो ओसम तरीके से हम लोग ने बहुत ही सेब तरीके से पूरा का पूरा कर दिया है ट्रीटमेंट हम लोग इस्प्रे का दवर डाल देते हैं तो देखिए इस्प्रे का दवर डाल चुका है पूरा का पूरा और आगया हमारा कॉटन तो टाइबर चलने देते हैं टाइबर चलने के बाद देखते हैं फानर जड़ क्या निकलता है हमारे पैर का सही से सब लोग देख सकते हो पूरी ही पैर यूप लग गए हैं बहुत ही ज्यादा गिनोरे टाइब के कीडे जो कि हम ट्रीटमेंट करेंगे इसका तो देखिए हमारे हैंड वाला चाकु बहुत ही सेफ तरीके से कीडे को काटा तो फाइनली ये वाला भी कीडा गिर चुका है बहुत ही सेफ तरीके से आगे हमारे दूसर वाला चाकु और देखिए ब्लैक ओले मैंगोर्स को बहुत ही सेफ तरीके से रिमू किया एकी बार में और ये भी घौदे घौद वाले कीडे थे उसको भी निकाल चुका है एकी बार में तो हम लोग बहुत ही सेफ तरीके से पूरे ही पैर कर डीप क्लीन करेंगे आज तो देखिए बहुत ही और सुन तरीके से ये भी कट की गिर्च चुका है पूरे के पूरे कीड़े देखिए हमारा क्रोम ओला चाफ बहुत ही से तरीके से काटा कुछ कीड़े को और देखिए ये होल वाले भी कीड़े थे जो कि ये भी निकल चुके हैं के बार में और ये रिड़ वाले कीड़े भी निकल गए एक ही बार में सेब तरीके से आगे पतल लचा को और देखिए इस बड़े वाले कीड़े को कीड़े काटा और ये वाला कीड़े कीड़े और देखिए ये भी फंगल था ये भी रिमू हो चुका है इकीबार में तो अगे हमारा दावा तो देखिए दावाई लग चुकी है बहुत ही सिफ तरीके से हम लोग ने दावा लगा दिया है और आगे हमारा काटम रूल टूई तो टाइम में चलने देते हैं टाइम में चलने के बाद देखते हैं फाइर रिजाट हमारा क्या निकलता है हमारा फैर बढ़ियां से ट्रेटमेंट हुआ है की नहीं